वंदे मातरम। सभी डिफेंस pensioner को Living Happily में मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur trainer, हृदय की गहराइयों से स्वागत करता हूं। और आज समय आ चुका है आप सबों को अपनी डिजिटल लिटरेसी बढ़ाने की, और इसी उद्देश्य से सभी डिफेंस pensioner, सभी स्पर्श pensioner जो माइग्रेट हो चुके हैं, जो माइग्रेट होने वाले हैं, इन सब की ही तमाम समस्याओं को देखते हुए हमने एक न्यू सीरीज गढ़ा है जिसका नाम है स्पर्श pensioner ट्रेनिंग सीरीज। इसके प्रथम एपिसोड में मैं नरेंद्र कुमार आप सबों को आज यहां आमंत्रित करता हूं। आप अपने दूसरे साथियों को भी, संबंधियों को भी बताएं कि यहां ट्रेनिंग शेड्यूल फ्री है, जहां की तमाम समस्याओं का समाधान मिलेगा। यह पहला एपिसोड जिसमें कि हम इंट्रोडक्शन मात्र देंगे, जो कि स्पर्श के बारे में अभी तक आपको पता चल ही चुका होगा कि यह एक कॉमन पेंशन पैकेज है, CPPC है, जो कि एंड टू एंड ऑनलाइन ही आपको ट्रांसफर करेगा पेंशन, जो कि डिसबर्स तक करेगा। पहले डिसबर्स करने के लिए बैंक इस्तेमाल किए जाते थे, वो डिसबर्सिंग अथॉरिटी हुआ करते थे। अब pcda Prayagraj के द्वारा ही स्पर्श नामक संस्था जो गठित की गई है, वही पेंशन के सारे काम करेंगे। तो यह तो बुनियादी चीज आपको पता चल ही चुका होगा। यह किसके लिए है? तो सारे आर्म्ड फोर्सेस के लिए, यानी कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और डिफेंस सिविलियन, चारों इसके एम्बिट में आ रहे हैं स्पर्श में। तो अब आपको पता चल चुका होगा कि आपका माइग्रेशन होना ही होना है, क्योंकि 31 दिसंबर 2022 इसका लास्ट डेट रखा गया है, जिसका स्पर्श का उद्देश्य है right pension at right time। पर हो क्या रहा है, लोगों का पेंशन नहीं आ रहा, यहां तक कि बंद भी हो रहा है। और इसके लिए secured and reliable digital platform लिया जा रहा है, किसी भी थर्ड पार्टी, थर्ड एजेंसी के शामिल किए हुए। लेकिन आज हो क्या रहा है, कई तरह की समस्याएं हमारे pensioner बंधु फेस कर रहे हैं, जिसमें कि कुछ तो कारण है इतना कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है, आधार वैलिडेशन, आधार में नाम में, एड्रेस में, उनके डेट ऑफ बर्थ में कुछ ना कुछ डिस्क्रिपेंसी है, उसके कारण प्रॉब्लम हो रहा। और कुछ हमारी लिटरेसी के कारण भी है कि हम इस कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम को समझ नहीं पा रहे हैं। तो यही जस्टिफिकेशन है इस सीरीज को बनाने का और आपके सामने प्रस्तुत करने का। मैं इस सीरीज में हर दिन एक एक वीडियो डालने का प्रयास करूंगा और यह देखूंगा कि आप सबों के हर तरह की समस्याओं का मैं समाधान कर सकूं। आपको मैं एक सूचना दे दूं कि अभी तक जो माइग्रेशन स्टेटस है ऑलमोस्ट 17,11,000 से ज़्यादा हो चुका है, जिसमें हमारे आर्मी के बंधु हैं 14 लाख से ज़्यादा, एयरफोर्स के हैं 42,000 से ज़्यादा और नेवी के 22,000 माइग्रेशन हो चुके हैं, जहां की डिफेंस सिविलियन करीब 2.5 लाख माइग्रेट हो चुके हैं। तो अब मैं यह वीडियो शुरू करूं इससे पहले आपको बता दूं कि इस वीडियो में क्या क्या मैं बताने जा रहा हूं।
इन सीरीज में ही क्या बताने जा रहा हूं, तो माइग्रेशन स्टेटस कंफर्म कैसे करेंगे, आपका माइग्रेट हुआ नहीं हुआ, फिर क्या क्या सर्विसेज इसमें अवेलेबल है स्पर्श में, कहाँ मीनू है, कहाँ साइट है, कहाँ पोर्टल है, और कई तरह की जो डे टू डे समस्याएं आ रही हैं, स्टार्ट ही नहीं हो पा रहा या अभी क्रेडिट तो हो रहा लेकिन आप लाइफ सर्टिफिकेट नहीं जमा कर रहे हैं। कई लोग माइग्रेशन हो चुका है, SMS आ गया है, पर वहां जब चेक करते हैं तो लिखता है कि available very soon, PDB fail हो जा रहा है, डेमोग्राफी फेल हो रहा है। तो इन तमाम समस्याओं का समाधान इस वीडियो में, इस सीरीज में आपको मिलने जा रहा। मैं वीडियो आरंभ करूं इससे पहले मैं आप सबों से विनम्र निवेदन करता हूं कि आप इस फौजी बंधु को भी अगर चाहते हैं कि हमारा चैनल भी आप सबों की और ज्यादा सेवा कर सके और बेहतर बड़ी टीम, निपुण टीम लगा सके हम रिसर्च में, एडिटिंग में, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए, तो उसके लिए YouTube का एक ही एल्गोरिथम है कि आप सबों को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और हमारी चैनल भी आपके जैसा ही प्रगति उन्नति कर सके। आप इसे दान या दक्षिणा या जो भी समझ लीजिए, और आपको अगर लगता है तो सुपर thanks भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ताकि उन फंडों का इस्तेमाल और बेहतर इस चैनल को बनाने में किया जा सकता है। क्योंकि अगर आपको ज्ञान मिल रहा है, कुछ फायदा हो रहा, तो चैनल का भी फायदा अवश्य ही होना चाहिए, इसमें स्पष्टता आपको रहनी चाहिए। अब मैं इस वीडियो की मेन कंटेंट में आता हूं, जो कि SMS आपको मिल चुके होंगे बैंक के द्वारा, दूसरा स्पर्श टीम के द्वारा, तीसरा स्पर्श टीम के द्वारा ही पीडीबी करने के लिए। अगर आपने अभी तक ये सब नहीं किया तो कंफर्मेशन करना है। तो एज ए लेमैन लैंग्वेज में बता दूं कि आपका कंफर्म हुआ, आपका कंफर्मेशन लेना है कि माइग्रेट हुआ कि नहीं। इसका सबसे सिंपल तरीका है कि किस डेट को पहले पेंशन आता था, यानी कि 6-8 महीना पहले आता था, और अब क्या डेट चेंज हो गया, क्या अब मंथ एंड में आ रहा। अगर अब मंथ एंड में ही आ रहा तो आप समझ सकते हैं कि आपका स्पर्श में माइग्रेशन हो चुका। तो यह तो पहला है। दूसरा, जो पहले SMS आते थे बैंक से क्रेडिट होने में, उसके नरेशन में और अभी के नरेशन में क्या फर्क है। अभी के नरेशन में NEFT रहेंगे, जो कि RBI के कुबेर अकाउंट से डायरेक्ट डेबिट करके आपके अकाउंट में क्रेडिट होते हैं, और पहले उस बैंक से होते थे। तीसरे, जब कभी भी आप अपने पासबुक को प्रिंट करेंगे तो वहां नरेशन आपको चेंज मिलेंगे। चौथे, आपको SMS आ रहे हैं। तो ये सब तमाम डिफरेंस हैं जिसके कारण आप तुरंत ही पता कर लेंगे कि हमारा माइग्रेशन हुआ या नहीं। इसके साथ ही वेबसाइट में भी दिया हुआ, जो कि डिटेल में हम आगे की अगले एपिसोड में मैं बात करूंगा। तत्काल मैं यही बात करूंगा कि अगर आपको मिल चुका है तो आप सक्सेसफुली लॉगिन कैसे करें, या नहीं मिला तो किस तरह से करेंगे। इन्हीं तमाम विषयों पर हम आगे एक एक कर हर दिन अलग अलग विषय पर कवर करूंगा। जैसे सक्सेसफुली लॉगिन करने में क्या क्या तकलीफ हो रहे हैं, आपको स्पर्श आईडी मिल गया लेकिन यूजर नेम नहीं मिला, पासवर्ड नहीं मिला, तो उसके लिए हम लाइव डेमो दिखाएंगे, एक एक स्क्रीन करके दिखाएंगे, तो आपको, ताकि आपको किसी भी तरह की कष्ट ना हो। आपको प्रोफाइल किस तरह से मैनेज करना है, किस तरह से पेंशन डाटा वेरिफिकेशन करना है, किस तरह से डीएलसी एमएलसी जमा करना, क्योंकि ये सब इंटायर प्रोसेस जब तक आप पूरा नहीं करेंगे तब तक सुचारू रूप से पेंशन आना चालू नहीं रहेगा। हो सकता है कि आपने डीएलसी एमएलसी नहीं किया 30 नवंबर तक और पेंशन बंद हो जाए, बाद में फिर ज़्यादा परेशानी हो जाए। तो आपके फ्लॉलेस चलते रहे। आपको पेंशन स्लिप लेना है, कैसे पेंशन स्लिप लेना है, कहां से जनरेट करना है, कहां से पीपीओ जनरेट करना है, कहां अगर टैक्सेबल है फॉर्म 16 जनरेट कराना है, अगर किन्हीं बंधु को फैमिली पेंशन के लिए इनिशियलाइज करना है कहां इनिशियलाइज करना होगा, अगर री एम्प्लॉयमेंट के लिए डिक्लेयर करना है, किन्हीं का री मैरिज है इसके लिए डिक्लेयर करना है, या डिजीज हो गए हैं उनके फैमिली का, उनसे स्क्रीन में जाना, इन तमाम बातों को हम इसी सीरीज में आगे की एपिसोड में एक एक करके कवर करने जा रहे हैं। क्योंकि इस वीडियो को लंबा हम नहीं बना रहे हैं, तो इसलिए मैं यही बताऊं कि आपके ऑल सॉल्यूशन सिर्फ इसी सीरीज में आपको मिलने जा रहा, जिसका नाम है स्पर्श pensioner ट्रेनिंग सीरीज। और यहां पर अगर आपने देखने लगा, समझने लगे, तो फिर कहीं भी और कुछ भी करने देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मेरा तो यही अंतिम आग्रह है कि आप लोग पजल ना हो, कुछ कोऑपरेट कीजिए। pcda allahabad जो स्पर्श टीम है उनके साथ भी समस्या हो रही है, क्योंकि बल्क में माइग्रेट कर रहे हैं, अभी उनका फोकस हो चुका है माइग्रेशन का। इसमें जो ऑलरेडी माइग्रेटेड हैं इनको आईडी भेजने में भी लेट हो रहा, जो कि 3 दिन से 30 दिन तक हो रहा था, अभी महीना से भी ज़्यादा हो रहा। और किन्हीं का आईडी आ गया तो सक्सेसफुल लॉगिन नहीं हो रहा, और लॉगिन हो रहा तो फिर ब्लैंक आ रहा, और अगर आगे बढ़ रहे हैं उनको welcome screen ही आ रहा, कुछ नहीं हो रहा, पीडी भी नहीं कर रहे, और पीडी भी कर रहे हैं तो डेमोग्राफी फेल हो जा रहा, डेमोग्राफी सही कर रहे हैं तो उसमें टाइम लग रहा, आधार वगैरह प्यूरिफाई कर ले रहे। तो इस तरह की तमाम प्रकार की समस्याएं आ रही हैं। और मुझे लगता है कि जब तक फुल्ली सेटल ना हो जाए, यानी कि 33 से 35 लाख pensioner जब तक कंप्लीटली माइग्रेट ना हो जाएं, जिसके लिए हमारे pensioner बंधु बड़े ही पीड़ित हैं, और उन्हीं के समस्याओं को देखते हुए मैंने समझा कि मैं अपने व्यक्तिगत क्षमता से किस प्रकार उन्हें मदद कर सकता हूं। ये मदद करने की एक मुहिम है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसमें आप हमारा साथ देंगे, आपके साथ के लिए हमारा सदैव विनम्र निवेदन होता है। आप वीडियो देखते हैं अवश्य ही सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन हिट करना है, जो कि पहली बार गूगल जीमेल पूछ सकता है, पहली बार जीमेल डाल दीजिए और फिर सब दिन किसी के भी यूट्यूब में आप जा सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। पहली बार सिर्फ जीमेल से कनेक्ट करना है इसको। आप बेल आइकन भी पुश कर लीजिए ताकि हमारी हर दिन की आने वाली जो वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो इस तरह से मुझे उम्मीद है कि आपका माइग्रेशन हो जाए क्योंकि अब हमारे पास कोई विकल्प नहीं रह गया है। विकल्प यही है कि हम उसको ज़्यादा से ज़्यादा सीखें। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। दिल की गहराइयों से आप अपने जीवन का बहुमूल्य समय हमारे साथ देते हैं। इसी तरह से पहला एपिसोड में आपने हमारा साथ दिया। आप कमेंट दीजिए, मैं यथा सामर्थ्य यथा समय यथा संभव रिप्लाई भी देने का प्रयास करूंगा। आप हमारे साथ जुड़े रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलता हूं अगले सेकेंड एपिसोड में।